नमस्कार, मैं हूं शिवांगी। आज है तेरह जनवरी और आप देख रहे हैं Amsurva एग्रो एक्सपोर्ट का डिजिटल पेज। निर्यात की बात करें तो दुबई में भी कल 30 से 35 रुपए प्रति किलो तक का भाव देखा गया। श्रीलंका में भी कल के थोक बाजार तेजी के साथ बंद हुई है। भाव की बात करें तो 55 से 50 भारतीय रुपए के हिसाब से देखा गया। एक ताजा रिपोर्ट के अनुसार पिछले साल निर्यात में भारी कमी देखी गई है, जिसमें सबसे बड़ा कारण रहा पाकिस्तान में प्याज का दाम काफी कम होना और उत्पादन ज्यादा रहना, जिस कारण उसके आसपास के जितने भी अरब देश है और श्रीलंका में काफी ज्यादा निर्यात किया गया। प्याज निर्यात करने में अब भारत के लिए पाकिस्तान एक अच्छा कॉम्पिटिटर बन रहा है और भारत सरकार द्वारा निर्यात में हर साल नई नई पॉलिसी लाने के कारण निर्यातकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। श्रीलंका जो कि भारत में काफ़ी मात्रा में प्याज का आयात करती है, वहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस होने की वजह से भारत के निर्यातक अब पीछे हटने लगे हैं। ये साल भी श्रीलंका में उम्मीद से कम ही निर्यात की जाने की संभावना है। ये साल प्याज का रकबा काफ़ी अधिक हुआ है। इसमें अगर निर्यात में थोड़ी भी कमी देखी गई तो प्याज के भाव पर इसका असर देखने को मिल सकता है। अब आइए जानते हैं लासलगांव प्याज मंडी के भाव और आवकें। एकदम सुपर क्वालिटी की बात करें जो कि अरब, सिंगापुर, यूरोप जैसे देशों में निर्यात किया जाता है तो सुबह की शुरुआती नीलामी में 2400 तक नीलाम किया गया। वहीं सुपर क्वालिटी की बात करें जो कि दक्षिण भारत की तरफ ज़्यादातर सप्लाई किया जाता है तो 2000 से 2300 तक देखने को मिली। वहीं पे मीडियम क्वालिटी की बात करें तो मलेशिया, इंडोनेशिया, बांग्लादेश जैसे देशों में निर्यात किया जाता है वो 1800 से 2000 रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिली। मीडियम मोटा प्याज की बात करें जो कि बिहार, ओडिशा, उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर सप्लाई किया जाता है उसका भाव 1500 से 1800 रुपये प्रति क्विंटल दर्ज की गई। अगर हम बड़े साइज की हल्की क्वालिटी की प्याज की बात करें तो 1200 से 1400 तक इसका भाव देखने को मिला। छाटन माल जो ज़्यादातर लोकल मार्केट में ही सप्लाई किया जाता है उसका भाव 1000 से 1200 तक नीलाम किया गया। अब बात करें तेजी मंदी की तो बाजार में आज लगभग सामान खुलता हुआ दिखाई दे रहा है। आवकों की बात करें तो लगभग 15,000 क्विंटल की आवक सुबह तक आई है। शाम तक की रिपोर्ट क्या कह रही है वो भी आपको बतलाएंगे। मध्य प्रदेश की मंडियों में भी भाव लगभग सामान ही है और अच्छी क्वालिटी की प्याज 20 से लेकर 24 रुपए प्रति किलो तक देखी जा रही है। वहीं मीडियम क्वालिटी 15 से लेकर 20 रुपए तक देखा गया है। आवक लगभग चालीस हजार कट्टों की देखने को मिल रही है। दूसरे राज्यों की बात करें तो त्योहार के कारण हर मंडियों में लिवाली अभी अच्छी देखी जा रही है और ये डिमांड अगले कुछ दिनों तक बनी रहने की उम्मीद है। अगले हफ्ते के बाद से बाजार में कुछ गिरावट देखने को भी हमें मिल सकती है।